हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे इस CARO 2020 के रिवीजन में। Clause 1 टू 11 और Applicability पार्ट 1 में कवर किया। इस पार्ट में हम कवर करेंगे Clause 12 टू 21। सबसे पहले Clause 12 से शुरुआत करते हैं हमारे डिस्कशन की। Clause 11 फ्रॉड्स के ऊपर था और जैसे ही मैं फ्रॉड्स की बात करता हूँ याद आती है निधि। कौन है वो निधि? निधि जिसके साथ 12वीं में हमारा कुछ कुछ चला था, Clause 12, और दिया था उसने हमें वही धोखा, इसलिए धोखे के बाद याद आती है हमें हमारी निधि। कौन थी निधि? निधि एक ऐसी, यूं समझ लीजिए दोस्तों कि हमारे जीवन का पहला और होपफुली not आखिरी इन्वेस्टमेंट था जो हमने म्यूचुअल बेनिफिट के लिए किया था। लेकिन कमबख्त हमें क्या मालूम कि एक साथ वो तो 20-20 के साथ <laughs> ज्यादा हो गया, क्षमा करें। एनीवेज, तो निधि कंपनीज क्या होती है दोस्तों? Nidhi companies are exactly those companies which are primarily created for mutual benefit of the members, and these companies essentially basically take money from the members and invest it on behalf of the members for, uh, mutual benefit. That means, uh, basically return on the investments of these particular people. Condition होती है कि ये पैसा लेंगे Deposits के फॉर्म में और, uh, उसके अगेंस्ट में ये Investments करेंगे, तो एक रिस्ट्रिक्शन होगा कि भाई ये कितना पैसा ले सकते हैं। तो निधि कंपनी में सबसे पहला प्रोविजन आपका कहता है कि Nidhi company should not have net own funds to deposit ratio of more than one is to twenty. यानी कि नेट ओन फंड्स यानी एक तरह से आप कह सकते हैं कैपिटल जिसको डिफाइन किया गया है paid up capital plus free reserves minus accumulated losses is to deposit जो आपने एक्सेप्ट किए हैं, तो आप 20 times of your paid up capital plus free reserve less accumulated losses का डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकते हो। ये आपको सबसे पहले चेक करना है। एज एन ऑडिटर आपको देखना है कि जिस कंपनी का आप ऑडिट कर रहे हो क्या वो निधि कंपनी है, कंपनी है और बैंक इंश्योरेंस नहीं है तो उसके ऊपर कारो एप्लीकेबल हो रहा है, कारो एप्लीकेबल हो रहा है प्रोवाइडेड एग्जाम्पशन की प्राइवेट कंपनी वगैरह की लिमिट में नहीं आ रही है, तो उस केस में आपको देखना है क्या वो निधि कंपनी है, और अगर निधि कंपनी है तो फिर आपको देखना है कि क्या एक साथ 20-20 से ज्यादा तो नहीं चला, ओ सॉरी, क्या उसका वन इस टू ट्वेंटी से ज्यादा का net own fund to deposit liability ratio तो नहीं है। सेकेंड, हमने कमबख्त उस पे 100% लुटा दिया लेकिन उसने कमबख्त अपना 10% भी मुझे नहीं दिया। वाह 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 वाह, क्या है अगला पॉइंट देखिए, whether Nidhi company is maintaining 10% of its, uh, term, in fact deposit liability in unencumbered term deposits. तो आपने जितने पैसे लिए उसका 10% आपको क्या करना है, जैसे बैंक में statutory liquidity ratio, cash reserve ratio होता है, सेम इसी तरह से निधि कंपनी को अपने जो डिपॉजिट एक्सेप्ट किए जिसको उसे लास्ट टू लास्ट मंथ के लास्ट वर्किंग डे का बैलेंस देखना होता है, not very important to remember this, उसका 10% आपको कंपल्सरली आरबीआई स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज में रखना पड़ेगा, जिसे आप सेफ इन्वेस्टमेंट कह सकते हो। और इसके पार किसी प्रकार का भी इसके ऊपर कोई चार्ज क्रिएटेड नहीं होना चाहिए, यानी इसको गिरवी रख के आप कहीं किसी से लोन नहीं लोगे, अगर लिया तो फिर ये 10% में काउंट नहीं होगा, इसलिए इसे कहते हैं अनएनकम्बर्ड Term deposits. And finally, is there any default in payment of interest on deposits or repayment of any deposits for any period? If yes, the details are to be given. तो अगर आप देखेंगे तो प्राइमरली तीनों पॉइंट किससे रिलेटेड है। निधि कंपनी ने डिपॉजिट एक्सेप्ट किए हैं तो डिपॉजिट आपकी नेट ओन फंड के 20 गुना से ज़्यादा नहीं है और डिपॉजिट का 10% आपने लिक्विड असेट्स में स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज में जो अनएनकम्बर्ड इन्वेस्ट किया है और फाइनली आपने उसके ऊपर ब्याज और उसका रीपेमेंट रेगुलरली किया है या नहीं। कितना सिंपल है दोस्तों इसको समझना। This is basically what your Clause 12 is. Revision point of view से इतना काफ़ी है, बट हम रेगुलर बैच में काफ़ी डिटेल में इन चीज़ों को कवर करते हैं, गाइडेंस नोट हमारा रेफर करते हैं। निधि कंपनी इसका ये डिस्कशन अगर आप डिटेल में देखेंगे तो you will find all the details. या निधि कंपनी में सबसे पहले कौन निधि कंपनी बन सकता है, तो आपकी इच्छा है, आप चाहें तो अपने आप को निधि कंपनी रजिस्टर करा सकते हैं, लेकिन उस केस में you will have to compulsorily ensure कि आपको इनकॉर्पोरेशन के एक साल के अंदर अंदर कम से कम 200 मेंबर्स करना होंगे, आपकी नेट ओन फंड 10 लाख रुपए की कम से कम होना चाहिए। तो ये सारी limit more than equal to types है। एंड, uh, अगर आप यूँ समझ लीजिए कि आप फाइनेंशियल टाइप का बिजनेस करना चाहते हो तो या तो आप अपने आप को एनबीएफसी रजिस्टर करो या फिर एक निधि कंपनी या म्यूचुअल बेनिफिट कंपनी में से किसी कैटेगरी में रजिस्ट्रेशन कराएँ या चिट फंड कंपनी बनाएं। तो अगर आप निधि कंपनी बनाने की इच्छा रखते हैं तो आपको ये कंडीशंस का कंप्लायंस करना पड़ेगा। Unencumbered term deposit not less than 10% of outstanding deposits और net own funds to deposit liability one to twenty से ज़्यादा नहीं होगी। तो आपको इसमें प्राइमरली पॉइंट नंबर 3 और 4 के ऊपर चेकिंग करके कारो के ऊपर रिपोर्टिंग करना है। प्रोसीजर्स आपके क्या होंगे, तो निधि company NDH 3 half yearly file करती है जिसके अंतर्गत डिटेल्स प्रोवाइड की जाती है डिपॉजिट्स और नेट ओन फंड्स की, वहां से आप इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। अदरवाइज आप मैनेजमेंट से मांगेंगे calculation deposit liability net own funds का फॉर्म चेक करेंगे, शेड्यूल ऑफ पेमेंट देखेंगे और देखेंगे रीपेमेंट रेगुलर हो रहा है या नहीं। कोई डिस्प्यूटेड ड्यूज है तो देखेंगे शायद उसे रिपोर्ट करना होगा। रिपोर्ट तीनों में से किसी भी पॉइंट में अगर डिफॉल्ट हुआ है तो अकॉर्डिंगली क्या रिपोर्टिंग हो सकती है उसका एक एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है। That's about it. चलिए, उम्मीदें तो बहुत थी कि दोस्तों निधि कंपनी हमारी रिलेटेड पार्टी बनेगी, तो 11 फ्रॉड, 12 निधि, 13 रिलेटेड पार्टी। रिलेटेड पार्टी के दो सेक्शन है यहाँ पे हमारे पास, जिसमें से एक ऑडिट कमेटी का है जिसका रिलेटेड पार्टी से एक छोटा सा कनेक्शन है कि वो उसको रिव्यू करती है उनके ट्रांजैक्शंस को, और एक्चुअल में 188 है related party transaction. Whether all transactions with related parties are in compliance with section 177. Oh, 177 तो ऑडिट कमेटी है, रिलेटेड पार्टी के ट्रांजैक्शन ऑडिट कमेटी के कंप्लायंस में मतलब क्या है, तो ऑडिट कमेटी को अप्रूव करना पड़ते हैं ट्रांजैक्शंस विद रिलेटेड पार्टीज, तो उसका कंप्लायंस इस क्लॉज में चेक करना। And where applicable and the details have been disclosed in the financial statement etc as required by applicable accounting standard. So it also talks about disclosures as per the relevant standard, which could be AS 18 or Ind AS 24. सबसे पहले क्या सारे ट्रांजैक्शन रिलेटेड पार्टीज के साथ जो आपने किए हैं क्या वो 177 ऑडिट कमेटी और 188 transactions with related party company law के इन प्रोविजंस का कंप्लायंस करते हैं यानी ऑडिट कमेटी तो फिर भी आप एज सच ऑडिट में पढ़ते हैं, 188 डेफिनेटली आपको डिटेल में कंपनी लॉ में डिस्कस करने को होता है, वो भी सिर्फ CA Final में।
प्रोविजन 188 का ब्रीफली क्या कहता है? It says कि all companies will have to get approval of shareholders in certain cases or board of directors if they enter into transaction with related parties. तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कुछ केस में शेयर होल्डर का, लेकिन अगर आपने ट्रांजैक्शन होल्डिंग ने अपनी होली ओन्ड सब्सिडरी के साथ किया है तो कोई आपको अप्रूवल लेने की जरूरत शेयर होल्डर्स की नहीं होगी। क्यों? क्योंकि होल्डिंग की 100% सब्सिडी है तो it is as good as पूरा का पूरा पैसा उसमें मेरा ही है, तो उसमें ऐसा कोई नहीं है कि वो मेरी रिलेटेड पार्टी है जिसमें किसी और ने भी पैसा लगाया है तो उसका फायदा या नुकसान किसी और को भी अफेक्ट करेगा, वो पूरी तरह से मुझे अफेक्ट करता है। सेकेंड, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और शेयर होल्डर का अप्रूवल नहीं लगेगा अगर ट्रांजैक्शन रिलेटेड पार्टी का ऑर्डिनरी कोर्स में और ट्रांजैक्शन रिलेटेड पार्टी का आर्म्स लेंथ बेसिस पे हुआ है। ऑर्डिनरी कोर्स कैसे डिफाइन किया जाएगा? तो those things have been defined in the guidance note. आप एमओए देख लीजिए, कंपनी के ट्रांजैक्शंस की फ्रीक्वेंसी देख लीजिए, आप चेक कर लीजिए कि transactions as such outside the normal course of business तो नहीं है। तो it says ordinary course कैसे चेक किया जाएगा? We will have to basically see the memorandum of association of the company, what is the line of business, what is the frequency of those transaction, whether the transaction is as arm's length, business purpose के लिए है, similar third parties के साथ होते रहते हैं transaction, size और volume क्या है, odd तो नहीं है normal से, तो अपन कहेंगे कि यार ये ordinary course का है। नेक्स्ट, आर्म्स लेंथ बेसिस पे होना चाहिए। How do we define what is arm's length, और आर्म्स लेंथ बेसिस पे ट्रांजैक्शन हुआ है या नहीं, ये कैसे चेक किया जाएगा? तो आर्म्स लेंथ प्राइस की डेफिनेशन हमें समझना पड़ेगी। आर्म्स लेंथ ट्रांजैक्शन तब माना जाता है जब अगर आप कोई भी स्टैंडर्ड देखोगे तो वो कहता है कि आर्म्स लेंथ ट्रांजैक्शन का मतलब है जहाँ पे एक अनरिलेटेड बायर और सेलर अपने बेस्ट इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हुए कोई ट्रांजैक्शन करते हैं जिसमें उसका उनका दूसरा कोई प्रकार का इंटेंशन नहीं होता है। Such terms and conditions between a willing buyer and seller who are unrelated and acting independently of each other pursuing their own best interest. This is how arm's length transaction are defined under SA 550. कोई ट्रांजैक्शन आर्म्स लेंथ पे है या नहीं है ये आप कैसे चेक करोगे? तो बेस्ट है आप मार्केट, अ, प्राइस से चेक कर लो या आपकी सराउंडिंग सर्कमस्टांसेस से वेरीफाई कर लीजिए, या अनरिलेटेड पार्टीज के साथ जो ट्रांजैक्शन की प्राइस है वही प्राइस है या नहीं है। इनकम टैक्स में भी ट्रांसफर प्राइसिंग के प्रोविजंस होते हैं जो बेसिकली इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस पे लगते हैं, ये चेक करने के लिए कि आपने कहीं अपनी इनकम किसी दूसरी कंट्री में ट्रांसफर तो नहीं कर दिया, इसलिए वहां के भी प्रोविजंस आप फॉलो कर सकते हैं। सेक्शन 188 भी कहता है arm's length transaction to mean a transaction between two related party conducted as if they are unrelated, so there is no, so there is no conflict of interest. So these are the two terms which you will have to keep in mind. But the bigger question is कि सेक्शन 188 में क्या-क्या transactions attract होते हैं। तो not every transaction is attracted under 188. Normally आप ये समझ लीजिए transactions with respect to purchase or sale of goods or services or assets primarily would be covered. इसी तरह से कोई सर्विस का प्रोविजन है, कोई एजेंट बनाया है आपने किसी व्यक्ति को, या let's say for example आपने place of profit as an employment में किसी एम्प्लॉय की पोजीशन आपने लेट्स से कोई रिलेटेड पार्टी को दी है या कोई अंडरराइटिंग के ट्रांजैक्शंस किए हैं, इस तरह के ट्रांजैक्शंस यहाँ पे कवर होंगे। तो सेल परचेज, Property का कोई sale purchase, leasing, services, agent appoint करना, प्लेस ऑफ प्रॉफिट यानी एम्प्लॉयमेंट में रखना या अंडरराइटिंग करना, ये सब केसेस में माना जाएगा। ध्यान रखना place of profit could be in subsidiary और एसोसिएट कंपनी एज वेल। इसमें ऐसा भी होता है होल्डिंग में अपॉइंट किया है तो फिर होल्डिंग का अप्रूवल भी उस पर्टिकुलर केस में लगता है। नेवरदलेस तो ये आपके क्या है basically this is what we mean by 1, 188 की कवरेज क्या है, 2 ऑर्डिनरी कोर्स क्या माना जाएगा, 3 आर्म्स लेंथ प्राइस क्या मानी जाएगी। इसके अलावा सेक्शन 188 अगर आप बात करेंगे तो स्पेसिफिकली सेक्शन 188 क्या जाता है, इसे इसकी ये जितने भी ट्रांजैक्शंस आपने किए हैं इन सारे ट्रांजैक्शंस को नॉर्मली प्रोसेस ये होता है कि आपकी ऑडिट कमेटी तो उसे रिव्यू करती है और अगर ऑडिट कमेटी को लगता है कि आर्म्स लेंथ प्राइस पे नहीं हुआ है तो फिर वो रेकमेंड करती है उसके अप्रूवल के लिए, फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और शेयर होल्डर का उसमें अप्रूवल लिया जाता है। Outside the ordinary course of business अगर आपने ऐसे 550 पढ़ा हो तो वहां पे भी डिस्कस किया गया है कि related party transaction appearing to be outside the normal course of business, वो कब माना जाता है outside the normal course of business है, कोई कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शन है, सर्कुलर अरेंजमेंट है, परचेज और रीपरचेज, सेल और रीपरचेज टाइप के, या फिर आपने किसी प्रकार के हैवी डिस्काउंटिंग अरेंजमेंट्स कर रखे हैं जो कि यूजुअली आप नहीं करते हो, कॉम्प्लेक्स इक्विटी ट्रांजैक्शन है, ऑफशोर एंटिटीज के साथ ट्रांजैक्शन है, बिना कंसिडरेशन के कोई ट्रांजैक्शन एंटर किया गया है, इस तरह के सारे ट्रांजैक्शंस क्या किए जाते हैं आउटसाइड द नॉर्मल कोर्स हो सकते हैं। तो ये कुछ आपके एस्पेक्ट्स हैं और क्रॉस कनेक्शन है with the other standard. Auditor check कैसे करेगा, तो ये ऑडिट प्रोसीजर्स दिए गए हैं। नॉर्मली आप क्या करोगे, मैनेजमेंट से समझोगे भैया पहले आप बताइए क्या क्या रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन आइडेंटिफाई किए हैं, टीसीडब्ल्यूजी से हम समझेंगे, मिनट्स की मीटिंग देखेंगे उन्होंने क्या क्या अप्रूव किया है वो देखेंगे, मैनेजमेंट का क्या सिस्टम है, फिर देखेंगे टर्म्स आर्म्स लेंथ प्राइस पर हुई है या नहीं। इसमें आपका एमबीपी वन फॉर्म रजिस्टर जिसमें आपका क्या किया जाता है 189 में there is a registration which is uh, register maintained of all related party transactions, uh, और एमबीपी में आपका डायरेक्टर डिक्लेरेशन देता है उसकी रिलेटेड पार्टी तो नहीं है, ये आप वेरीफाई कर सकते हो। प्रीवियस ईयर के वर्किंग पेपर से आप वेरीफाई कर सकते हैं। एंड ऐसे 550 बहुत डिटेल में आपको समझाता है कि किन किन तरह से आप चीज़ों को वेरीफाई कर सकते हो। लोडर अपन पढ़ते हैं ऑडिट कमेटी कॉर्पोरेट गवर्नेंस, वहाँ पे भी अपन असेस करते हैं, देखते हैं कि ऑडिट कमेटी की रिक्वायरमेंट होती है रिलेटेड पार्टी को रिव्यू करने की, तो उसकी मिनट से भी आपको पता पड़ सकता है। प्लस आपको डिस्क्लोजर देखना है कि एज पर एप्लीकेबल स्टैंडर्ड दिया है या नहीं दिया है, और अगर इसमें कहीं पे भी कुछ नॉन कंप्लायंस है तो रिपोर्ट करें, और सब कुछ कंप्लाइड है तो भी रिपोर्ट करें। तो नॉन कंप्लायंस क्या क्या आ सकता है, एक 177, 188 के provisions with respect to related party comply नहीं हुए, या दूसरा disclosure requirement of AS respective AS comply नहीं हुई है। Now that's a tricky clause because which involves a little bit of uh, knowledge and understanding of 188, 177 and the terms like uh, out ordinary course of business and uh, arm's length transaction. I hope that helps you to get an idea. But uh, primarily अगर clause की बात करूं तो uh, हमने clause में क्या बात करी, निधि से हमारा रिलेशनशिप के उम्मीद थी Clause 13 रिलेटेड पार्टी, जो कहता है कि रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में सेक्शन 177, 188 का कंप्लायंस और डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड दिए गए या नहीं दिए गए। कूल, चलिए then let's come to the next clause which is, uh, 14। Fourteen clause आपका अगर देखें तो ये वन फोर फोर्टीन को उल्टा कर दूं तो इंटरनल ऑडिट दिखता है, I A, I A internal audit system commensurate with the size and nature of the business. Interesting case है कि कंपनीज एक्ट में स्पेसिफिकली सेक्शन 138 बताता है कि इंटरनल ऑडिट सिस्टम किसको रखना है, पर कहीं पर भी ऑडिटर को उस पर कमेंट करने की जरूरत नहीं है कि इंटरनल ऑडिट सिस्टम रखा गया या नहीं रखा गया। तो कारो में ये चीज दी गई है कि क्या internal audit system commensurate with the nature and size of business है या नहीं। अगर आप बहुत ही बारीकी से, ध्यान से, गंभीरता के साथ क्लॉज पढ़ेंगे तो Clause 14 क्या कहता है, whether company has an internal audit system commensurate with the size and nature of its business and whether the reports of internal auditor for period under audit are considered by the statutory auditor. Nowhere does it mentions that, uh, whether company is required to keep an internal audit system as per section 138 and it has kept it or not. Nowhere does it mention this. यानी this is not linked to 138. इसका मतलब अगर आपकी कंपनी पे 138 के अंतर्गत जो प्रोविजंस हैं 138 के, जिसमें बताया गया internal audit listed company, public company में लिमिट है 25, 50, 100, 200, प्राइवेट कंपनी में 100, 200 की। एंड ये लिमिट्स किसकी होती है? बेसिकली आपके Deposits, paid up capital, date और इनफैक्ट बोरोइंग्स या फिर टर्नओवर की रेवेन्यू। तो इस पर्टिकुलर केस में आप अगर उन लिमिट्स में कवर नहीं हो रहे हो दोस्तों, तो आपको इंटरनल ऑडिट सिस्टम नहीं रखना है। तो यहाँ पे ऑडिटर ये रिपोर्ट नहीं करेगा कि हम लिमिट्स में कवर्ड नहीं है इसलिए इंटरनल ऑडिट सिस्टम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्लॉज ये नहीं कहता है कि whether company is having internal audit system if required under section 138। It simply says whether the company has internal audit system commensurate with the size and nature of the business or not. तो इस क्लॉज को समझने के लिए सबसे पहले मैं आपको इस क्लॉज की रिपोर्टिंग पढ़ाता हूं जिससे आपको क्लैरिटी आएगी। अगर कंपनी के पास एडिक्वेट इंटरनल ऑडिट सिस्टम है तो आप बोलोगे in our opinion based on examination company has internal audit system commensurate to the size and nature of business irrespective of legal requirement है या नहीं। Company does not have internal audit system though he sh-, it should have it under 138. Then you will have to report in our opinion based on examination, though company is required to have a system under 138, it does not have such a system established for the year. And, uh, most importantly, company does not have internal audit system, plus it is not covered to or not required to have it under 138 as well. Then, in our opinion, based on our examination, company does not have an internal audit system and is also not required to have an internal audit system as per Companies Act 2013. इसका मतलब दोस्तों कभी आपको एमसीक्यू आ जाए कि एक कंपनी में इंटरनल ऑडिट सिस्टम नहीं है, क्योंकि 138 में प्रिस्क्राइब नहीं है। तो बताइए इस पर्टिकुलर केस में ऑडिटर को क्या रिपोर्ट करने की जरूरत है? कुछ भी रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं है, कारो में रिपोर्ट करने की जरूरत है। जवाब होगा कारो में रिपोर्ट करना। रिपोर्ट में क्या लिखना है, क्या ये नेगेटिव कमेंट माना जाएगा? ऑफ कोर्स नेगेटिव कमेंट माना जाएगा। क्यों? क्योंकि आप क्या बोल रहे हो कि कंपनी में इंटरनल ऑडिट सिस्टम नहीं है। हालांकि आप बता रहे हो कि होने की जरूरत भी नहीं है as per the law, but फिर भी हम बता रहे हैं भैया लॉ की भले ही रिक्वायरमेंट नहीं हो, but internal audit ultimately is a component of internal controls. So you should have an internal audit system which should correspond to the size of the business, the nature of the business. This is why CARO does not specifically says कि अगर रिक्वायरमेंट है तो है या नहीं है। जनरली पूछता है internal audit commensurate to the nature and size of business है या नहीं। तो इसके लिए आपको कौन-कौन से प्रोविजंस ध्यान होना चाहिए? 138, 610 using the work of internal audit, और 610 में पर्पस ऑफ इंटरनल ऑडिट में अपन पढ़ते थे गोरी को, जिसमें गवर्नेंस, रिस्क मैनेजमेंट और कंट्रोल्स, और कंट्रोल्स के अंदर अपन पढ़ते थे बहुत सारी चीज़ें, जिसमें आता था कि ऑडिटर, सॉरी, इंटरनल ऑडिट का सिस्टम का उद्देश्य क्या होता है। सबसे पहले रिव्यू ऑफ इंटरनल कंट्रोल्स उसका एक उद्देश्य है। दूसरा उद्देश्य है जो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ है उसका रिव्यू करना। तीसरा उद्देश्य है फाइनेंशियल एंड ऑपरेटिंग इंफॉर्मेशन सही सही बने और ओवरऑल हमारे लॉज एंड रेगुलेशन का कंप्लायंस हो। तो ये वहां से पिक किया गया। प्रोसीजर्स क्या होंगे हमारे? तो प्रोसीजर्स एज सच ऑडिटर क्या लगाएगा, तो सबसे पहले देखेगा इंटरनल ऑडिट है या नहीं है, तो उसकी साइज देख ले, एज इन टीम कितनी है, लोग कितने, डिसेंट्रलाइज्ड है, स्कोप कितना है, कवर क्या करते हैं, क्वालिफिकेशन देख ले उनके लोगों की, और देख ले उसने रिपोर्ट क्या प्रिपेयर करी है। रिपोर्ट पढ़ोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कितना अच्छा काम है। अगर आपकी कंपनी लिस्टेड है तो आपके ऊपर लोडर लगता होगा लिस्टिंग ऑब्लिगेशन डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट सेबी की, जिसके अंदर ऑडिट कमेटी को मैंडेटरली रिव्यू करना होता है इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट्स को। उसे चीफ इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करना है, उसकी रिपोर्ट रिव्यू करना है, उसके द्वारा दिए गए कंट्रोल लैप्सेस को मैंडेटरली रिव्यू करना है, उसके स्कोप में होता है। तो फिर उस पर्टिकुलर केस में क्योंकि audit committee is entrusted with the function of appointment, remuneration, removal of internal auditor, communication with internal auditor, reviewing the internal controls and in fact also calling them periodically to the reports. Hence we can refer to their meeting minutes. चलिए, <clears throat> auditor technical assistance as in third party expert assistance आता हो, रिपोर्ट्स उसकी बनती होगी, उसकी रिपोर्ट में जो वीकनेसेस रिपोर्ट उसने करी है उस पर फॉलोअप सिस्टम होना चाहिए। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग और ऑडिट कमेटी की मिनट्स में आपको इंटरनल ऑडिट की रिपोर्ट के बारे में पता पड़ सकता है और देख सकते हैं आपकी वो लोग उसको कितना तवज्जो देते हैं, जिसके बेसिस पे आप कंक्लूड करवाओगे कि ये commensurate to the nature and size of business है या नहीं। ये देखिए, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कंपनी में इंटरनल ऑडिट मैंडेटेड नहीं है, फिर भी आपको इंक्वायरी करना पड़ेगी क्या इंटरनल ऑडिट सिस्टम है या नहीं है। एंड ऐसे ऐसे 265 and in fact ऐसे 260 communication with those charged with governance and 265 deficiencies, uh, reporting deficiencies in internal control में भी कहा गया है कि इंटरनल ऑडिट आप टीसीडब्ल्यूजी से डिस्कस करोगे कि इंटरनल ऑडिट सिस्टम है या नहीं और उस पर रिलाई करना है या नहीं। So that's about it. And then Whether the report of internal auditors for the period under audit were considered by statutory auditor. तो अगर इंटरनल ऑडिट सिस्टम है तो ये वाला क्लॉज लगेगा और ये कहता है क्या उसकी रिपोर्ट कंसिडर की गई थी। इसका मतलब हमारा इनहेरेंट राइट ऐसे भी होता है कि हम इंटरनल ऑडिटर की रिपोर्ट देखेंगे, क्योंकि हमको internal control over financial reporting के ऊपर या internal financial control with respect to financial statement या ICFR internal control over financial reporting के ऊपर ऑडिटर को कमेंट करना और इंटरनल ऑडिट उसका एक फंक्शन है, इसलिए हमारे लिए internal audit report as such प्राप्त करना जरूरी। तो हम क्या करेंगे, before the conclusion of audit and finalization of report we will consider the internal audit report. कई बार हो सकता है कि हम उससे पहले भी कवर कंसिडर कर ले ताकि हमको कुछ रिस्क एरियाज उससे पता पड़ जाए। IFC over FR which is basically internal financial controls over financial reporting. तो हम क्या करेंगे, इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट कंसिडर करेंगे। ऐसे 610 उसके वर्क को यूज करने की बात भी करता है और इसके साथ ही हम उसकी रिपोर्ट्स देखने के साथ साथ उससे मीटिंग कर सकते हैं। डेफिशिएंसीज उसने कोई रिपोर्ट करी है तो उससे हो सकता है हमारा नेचर, टाइमिंग और ऑडिट प्रोसीजर चेंज कर दिया जाए। कंट्रोल डिज़ाइन में कोई गैप होगा तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट हमारे ऑडिट पे भी आएगा। और इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट अगर नहीं दी गई है या शॉर्ट नोटिस पे दी गई है या एडिक्वेटली जो इंटरनल ऑडिटर ने रिपोर्ट में बनाया था वो चीज़ें नहीं आ रही है, तो अकॉर्डिंगली आप क्या रिपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपने कंसिडर कर लिया, आप बोल दो कंसिडर कर दिया। इंटरनल ऑडिट सिस्टम नहीं है तो बोल दो सिस्टम ही नहीं है। रिपोर्ट्स आपके लिए अवेलेबल नहीं कराई गई या लेट दी गई या आधी अधूरी दी गई तो आप उसके इसमें लिख दीजिए कि इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट्स हमारे पास अवेलेबल नहीं हो पाई है और इसका impact internal control over financial reporting, आपको याद होगा सेक्शन 143 सब सेक्शन 3 Clause आई में आपको रिपोर्ट करना पड़ता है whether company has adequate internal controls with respect to financial statement और internal financial controls with respect to financial statement. तो इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट नहीं मिलने से हो सकता है आपका उसके ऊपर भी कोई ओपिनियन मॉडिफाई करने की जरूरत पड़े, हालांकि वो प्रोविजन भी सारी कंपनी पे नहीं लगते, that is internal audit. चलिए, and then let's come to clause 15। 15 किसकी बात करता है? Non cash transactions with directors और पर्सन्स कनेक्टेड विथ हिम। तो इसमें क्या-क्या चीजें आपको समझना पड़ेगी, कंपनी ने क्या एंटर किया है, नॉन कैश ट्रांजैक्शन। सबसे पहली बात, नॉन कैश ट्रांजैक्शन का मतलब होता है कोई भी ट्रांजैक्शन जिसको कैश और कैश इक्विवेलेंट में डील नहीं किया गया है, सेटल नहीं किया गया है। पिछले साल उधारी में खरीदा था, इस साल कैश पे कर दिया, नॉन कैश नहीं। पर नॉन कैश में क्या आएगा, मैंने गुड्स लिए, बदले में गुड्स दे दिए, बार्टर। इनफैक्ट कोई अगर आपने कंपनी खरीदी और पीसी शेयर्स के फॉर्म में डिस्चार्ज किया, वो भी नॉन कैश माना जाता है एक तरह से। I am just explaining non cash, I am not explaining कि इस क्लॉज में क्या कवर होगा। पहले इंडिविजुअली टर्म समझ रहे हैं। तो नॉन कैश का मतलब क्या होता है, जिसमें कैश और कैश इक्विवेलेंट्स के साथ क्या हुआ है, एक्सचेंज नहीं हुआ है, तो माना जाएगा that is something which is treated as non cash. इसमें एक जनरल कंडीशन दी गई है कि अगर कोई भी कोर्ट के द्वारा अप्रूव्ड ट्रांजैक्शन है तो इसके लिए आप उसे नॉर्मली नॉन कैश ट्रांजैक्शन ना माने, because that is not something which is voluntarily done, it is something which is done with approval, तो उसको इसके स्कोप से बाहर रखा गया है। Then किसके साथ किया गया है, डायरेक्टर्स, तो सिंपल है, पर्सन कनेक्टेड विद डायरेक्टर्स।
Now what is person connected with directors? So let's talk about that. So we know when we are talking about this clause which is covered under 192, तो basically 192 clause क्या कहता है कि आप नॉन कैश ट्रांजैक्शन डायरेक्टर या पर्सन कनेक्टेड विद डायरेक्टर्स के साथ नहीं करेंगे अनलेस एंड अनटिल 192 के कंप्लायंस कर दिया। 192 क्या बोलता है? It says no company shall enter into an arrangement by which a director, including a director of company holding subsidiary or associate or a person connected with him, तो ये या ये, to acquire or consideration other than cash from company or company acquire assets for consideration other than cash from such directors or person so connected. यानी बेसिकली डायरेक्टर्स और पर्सन कनेक्टेड, किसके डायरेक्टर? कंपनी, होल्डिंग और सब्सिडरी और एसोसिएट के, कंपनी से या कंपनी इनसे asset for non cash sale purchase के कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे जब तक एक जनरल मीटिंग में रेजोल्यूशन, प्रायर रेजोल्यूशन पास ना हो जाए। और अगर होल्डिंग कंपनी में आप डायरेक्टर हो तो फिर उस केस में हमें होल्डिंग कंपनी के डायरेक्टर, सॉरी, होल्डिंग कंपनी का भी अप्रूवल लेना पड़ेगा। अब ये कंपनी लॉ में डिटेल में आप सेक्शन समझिएगा, अभी मैं बहुत ज़्यादा समय इस पर नहीं दूंगा, पर मैं सिंपल सी बात कर रहा हूँ कि आप किसके साथ ट्रांजैक्शन नहीं करोगे तो इसमें आपकी कंपनी, आपकी होल्डिंग कंपनी, आपकी सब्सिडरी और आपकी एसोसिएट में जो भी डायरेक्टर है उसके साथ आप ट्रांजैक्शन मत करना। कौन सा ट्रांजैक्शन? सर सैलरी देते वो भी ट्रांजैक्शन है। अरे non cash transaction to acquire asset, यानी उसकी कोई एसेट खरीदी बदले में पैसे कैश में देने की बजाय फॉर्म में काइंड में दे दिया, वो नहीं चलेगा बस। और करना है तो प्रायर अप्रूवल शेयर होल्डर का जनरल मीटिंग में आपको लेना पड़ेगा, तो ही कर पाओ। और अप्रूवल किसका लेना पड़ेगा? तो अगर आप ट्रांजैक्शन डायरेक्टर या पर्सन कनेक्टेड टू डायरेक्टर के साथ कर रहे हो तो शेयर होल्डर का अप्रूवल लेना पड़ेगा। लेकिन अगर वो होल्डिंग कंपनी का डायरेक्टर है और सब्सिडरी उसके साथ ट्रांजैक्शन कर रही है, तो let's say Reliance के डायरेक्टर है मुकेश भाई, उसकी सब्सिडरी में वो डायरेक्टर नहीं है पर सब्सिडरी उनके साथ कोई नॉन कैश ट्रांजैक्शन कर रही है, तो उस केस में रिलायंस इंडस्ट्रीज को भी अप्रूवल देना पड़ेगा, उससे भी अप्रूवल लेना पड़ेगा। जब भी आप ये नोटिस दोगे अप्रूवल का तो फिर इसमें प्रॉब्लम क्या है, लॉजिकली सोचो, ऐसे याद रखने की जरूरत नहीं है। कोई भी नॉन कैश ट्रांजैक्शन होगा तो उसमें आप असेट ले रहे हो, बदले में आप कैश की बजाय नॉन कैश दे रहे हो, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वैल्यूएशन की। समझ रहे हो ना? वो यह समझिए कि अपनी शादी में अपना दोस्त आया और उसने अपने को एक हज़ार रुपये का लिफाफा दिया। हमने कहा इसने इतने कैसे दे दिए, याद ध्यान आया हमको कि वो अगले महीने उसकी भी है। उसकी शादी में हम गए और हमने उसको एक हज़ार रुपये का एमआरपी वाला एक प्रोडक्ट दे दिया फ्लिपकार्ट की थैली में पैक करके, क्योंकि वहीं से मंगाया था। उसे मालूम है नुकसान का सौदा हो गया है, क्योंकि उसने हमें एक हज़ार रुपये कैश दी थी, हमने हज़ार की एमआरपी का प्रोडक्ट दिया, उसे मालूम है हज़ार की एमआरपी के प्रोडक्ट में हो सकता है कोई डिस्काउंट हो, एक्चुअल वैल्यू उसकी हज़ार ना। इसी तरह से आप डायरेक्टर के साथ ऐसे ट्रांजैक्शंस करके हो सकता है कि आप डायरेक्टर को जो चीज़ दे रहे हो और बदले में उससे जो चीज़ ले रहे हो वो बराबर की वैल्यू की ना। तो इसके लिए हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि ट्रांजैक्शन करने के लिए जब आप अप्रूवल लोगे शेयर होल्डर का, तो नोटिस में आपको जो असेट डायरेक्टर से मिल रही है या दे रहे हैं उसको, उसकी वैल्यू हमें निकलवाना पड़ेगी थ्रू अ रजिस्टर्ड वैल्यूअर। अगर आपने इन टर्म्स का कंप्लायंस नहीं किया तो ये कंपनी के लिए कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल हो जाएगा। इस क्लॉज में रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट क्या है? सबसे पहले देखो क्या कोई ऐसे ट्रांजैक्शन ड्यूरिंग द ईयर हुए हैं, और अगर हुए हैं तो फिर 192 का कंप्लायंस हुआ है या नहीं हुआ। सीधी सी बात है, ठीक है जी। पर्सन कनेक्टेड टू डायरेक्टर क्या है, तो ये कहीं डिफाइंड नहीं है। तो any person in whom any of the director of the company is interested, which could include a private company जहाँ पे आप डायरेक्टर या मेंबर हो, कोई बॉडी कॉर्पोरेट जहाँ 25% वोटिंग पावर है, या कोई भी बॉडी कॉर्पोरेट जिसकी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या डायरेक्टर या मैनेजर आपके डायरेक्टर या डायरेक्टर्स की बात सुनता है। <clears throat> इस केस में 25% वोटिंग पावर में कंडीशन है डायरेक्टर और टू और मोर सच डायरेक्टर्स टुगेदर आपको चेक करना है। तो उस केस में माना जाएगा कि वो एंटिटी भी क्या है, उसके साथ भी ट्रांजैक्शन करोगे तो 192 अट्रैक्ट हो जाएगा। <clears throat> रिलेटिव डेफिनेटली पर्सन कनेक्टेड में आना चाहिए जो 277 में डिफाइंड है। और ऐसी सिचुएशन में ऑडिटर को क्या प्रोसीजर्स लगाना पड़ेंगे, तो आपको मैनेजमेंट से रिप्रेजेंटेशन लेना पड़ेगा कि इस तरह के कोई ट्रांजैक्शंस तो नहीं हुए। इसके लिए एम बी पी वन बेसिकली जिसमें डायरेक्टर अपने कोई ट्रांजैक्शन में इंटरेस्ट होता है तो डिस्क्लोजर देता है, और एम बी टी टू जिसमें आपके ट्रांजैक्शंस की डिटेल होती है, M B P four register of contracts with related party, P P का रजिस्टर जिसमें आप कोई मूवमेंट ऑफ असेट्स परचेज और सेल देख सकते हो, minutes of general meeting, report public domain में या एजीएम में एमजीटी 15 फॉर्म में हो सकता है कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल हो। यहाँ सबसे आपको पता पड़ेगा ऐसे कोई ट्रांजैक्शन हुए तो नहीं है, और अगर हुए हैं तो फिर आपको कंप्लायंस चेक करना पड़ेगा। डेफिनेटली मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करोगे, मिनट्स देखोगे, स्क्रूटनी करोगे इन सारे ट्रांजैक्शंस की, और इससे आपको चीज़ें पता पड़ेगी। ध्यान रखना हमें अप्रूवल किसका चाहिए, तो we need prior approval, and approval के लिए हमें बताना पड़ेगा रजिस्टर्ड वैल्यूअर की report. It's a repeat point. Suggested reporting क्या है, अगर non cash transaction without approval हुए हैं तो आप रिपोर्ट क्या देंगे कि भैया कंपनी ने किया और अप्रूवल नहीं लिया है, और नॉन कैश ट्रांजैक्शन हुए ही नहीं है तो आप सिंपली लिख देंगे कि to the best of our information and explanation given to us no non cash transactions have happened. So that is basically your clause 15, which is non-cash transaction with director, section 192.
अब आते हैं 16 नंबर पे। मैं 16 बरस की, तू 18 बरस का। 16 बरस में दोस्तों क्या आप एडल्ट हो जाते हैं? नहीं, पर क्या आप एडल्ट हुड के नजदीक आ जाते हैं? जी हाँ, इसका मतलब you are not bank but an NBFC. हा हा हा। तो एक आ गया है क्या सेक्शन 45 IA of the Reserve Bank of India Act 1934 के अंतर्गत आपको रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत है, और अगर है तो क्या आपने रजिस्ट्रेशन लिया है? ये तो सिर्फ Clause ए है। चलिए पहले मैं आपको एक होलिस्टिक व्यू में दिखाता हूँ Clause में क्या क्या मुद्दे हैं। तो सबसे पहले क्या आपको रजिस्ट्रेशन 45 ए में लेना था और आपने लिया है। आगे क्या कंपनी ने नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल या हाउसिंग फाइनेंस एक्टिविटी बिना वैलिड सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन तो नहीं कर दिया? कंपनी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी की तरह डिफाइंड है अगर, तो क्या वो क्राइटेरिया फुलफिल करती है कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी का जिसमें उसे एग्जाम्पशन मिलता है रजिस्ट्रेशन से? और अगर आपकी एक से ज़्यादा कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है तो कितनी है उसका सिर्फ नंबर, नाम देने की ज़रूरत नहीं है, नंबर देना है। तो बेसिकली Clause एनबीएफसी इससे रिलेटेड है, आप ये कह सकते हो। 16 एनबीएफसी क्या कहता है Clause, समझिए। आरबीआई कहता है दोस्त, इंडिया में अगर कोई भी आप कंपनी रजिस्टर करके फाइनेंसिंग नेचर का बिजनेस करोगे तो उस केस में आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा या रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा आरबीआई के पास। या तो आप बैंक बन जाइए, निधि कंपनी, चिट फंड, ऐसा कुछ रजिस्टर हो जाओ, या कोई दूसरे एक्ट में हो सकता है आपका रजिस्ट्रेशन लगता हो, जैसे कि म्यूचुअल फंड है तो सेबी के पास, स्टॉक ब्रोकर हो तो सेबी के पास, इंश्योरेंस बिजनेस अगर आप कर रहे हो तो आईआरडीए के पास। पर ये सब में आप कहीं पर भी कवर्ड नहीं है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, you have to get yourself registered as a non banking financial company. बता कब माना जाएगा कि हमारा प्रिंसिपल बिजनेस फाइनेंशियल नेचर का है और इसलिए हमें आरबीआई के पास रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। तो ये कहते हैं कि अगर आपकी टोटल इनकम का 50% से ज़्यादा फाइनेंशियल असेट से आता है और आपकी टोटल असेट्स का 50% से ज़्यादा फाइनेंशियल असेट से नेचर का है, ये दोनों कंडीशन पूरी होती है, दोनों में more than 50% of assets are financial nature, more than 50% of income is from financial asset. ऐसी सिचुएशन में आप एक डीम्ड फाइनेंशियल बिजनेस करने वाली कंपनी है। Unless you are exempted from registration or you are registered under any other provisions, you will have to obtain an NBFC registration. What is an NBFC? It is banking, non-banking financial company, which is a company which is not having the principal business of trading in goods or real estate or providing services, but is engaged in the business of accepting deposits, giving loans, making investments. ये सब डेफिनेशन यहाँ पे दी गई है। अपन एनबीएफसी ऑडिट जब पढ़ते हैं स्पेशल ऑडिट्स में तो स्पेसिफिकली इनको समझते हैं। बट मुद्दे की बात यह है कि प्रिंसिपल बिजनेस आपका फाइनेंशियल तब माना जाएगा जब ये दोनों कंडीशन आप फुलफिल करोगे। अब आप समझिए कि अगर आप ऐसा बिजनेस कर रहे हो जिसमें फाइनेंशियल असेट आपकी आधे से ज्यादा है मेजॉरिटी और इनकम आपकी फाइनेंशियल असेट से मेजॉरिटी हो रही है ऑफ your total income, तो आपको कंपलसरी एनबीएफसी का रजिस्ट्रेशन कराना है अनलेस you are exempted. NBFC का रजिस्ट्रेशन कराने जाओगे तो आरबीआई की कुछ नॉर्म्स होते हैं, जिसमें सबसे पहला है कि आपकी नेट ओन फंड्स कम से कम 2 करोड़ की होना चाहिए।
दो करोड़ की नेट ओन फंड्स आपको हर समय मेंटेन करना है। और ये नेट ओन फंड्स का मतलब क्या होता है? Paid up capital plus security premium plus free reserve less any accumulated losses, even intangible asset, fictitious asset. Plus अगर आपने कोई सब्सिडरी जेवी एसोसिएट्स वगैरह में इन्वेस्टमेंट किए हैं जो आपकी इस ओन्ड फंड के दस परसेंट से ज्यादा है तो वो माइनस होगा, तो नेट ओन फंड निकलता है। ये एनबीएफसी में पढ़ते हैं आप लोग। तो ये नेट ओन फंड्स की डेफिनेशन है। अब प्रोविजन क्या कहता है कि क्या कंपनी को रजिस्ट्रेशन रिक्वायरमेंट है और है तो लिया है या नहीं। तो रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट कब होगी? जब आपका प्रिंसिपल बिजनेस एनबीएफसी का होगा, और हो तो लेने के लिए पहली कंडीशन है नेट ओन फंड्स आपकी पर्याप्त होना चाहिए। तो आप सबसे पहले देख लीजिए कि बिजनेस क्या है कंपनी का और उसके बेसिस पे फिफ्टी फिफ्टी वाला रूल देख लीजिए, और अगर है तो क्या रजिस्ट्रेशन के लिए एनबीएफसी की नेट ओन फंड्स की रिक्वायरमेंट फुलफिल होती है और रजिस्ट्रेशन लिया है या नहीं। तो रिपोर्ट में क्या क्या देना है, क्या रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत है, है तो क्या रजिस्ट्रेशन ऑब्टेन किया गया है और नहीं किया गया है तो क्यों नहीं किया गया। करने के लिए नेट ओन फंड्स होना चाहिए। आगे, क्या कंपनी ने कोई नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल या हाउसिंग एक्टिविटी बिना सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन की की है तो रिपोर्ट कर दीजिए। तो ये हाउसिंग फाइनेंस एक्टिविटी की आपको क्या दी गई है, इंफॉर्मेशन दी गई है और उसमें सिंपल रिपोर्टिंग। अब आप समझ लो what do you mean by core investment companies. क्या होता है दोस्तों, कई सारी ऐसी कंपनियां हैं भारत में जो अपनी कोई एक ग्रुप कंपनी बनाती है जिसका सिर्फ काम होता है अपनी सारी ग्रुप कंपनीज में पैसा लगाना। जैसे आप समझ लीजिए दोस्तों क्या हुआ, let's say for example Bill Gates, Microsoft, अरे इतनी दूर क्यों जाना, मुकेश भाई रिलायंस, ये हमारे पुराने हैं बिरला जी प्राइम Investments. इन्होंने क्या किया, इन्होंने बोला यार अब हमारे पास खूब सारा पैसा है तो हमारी इच्छा होती रहती है इधर उधर लगाते रहे। तो ये लोग क्या करेंगे, ये पर्सनल फंड्स नहीं लगाएंगे, ये क्या करेंगे, तो रिलायंस है, रिलायंस की एक सब्सिडरी है Reliance investments and holdings limited, कोई भी ग्रुप कंपनी में पैसे लगाना है तो वो लगाती है। इनफैक्ट उसकी बुक्स में आप देखोगे तो सिर्फ Investments ही मेजर एसेट्स दिखेंगे और हेंस उसकी इनकम भी मेजर डिविडेंड इंटरेस्ट फॉर्म की दिखेगी। टेक्निकली स्पीकिंग ये एक एनबीएफसी बन जाएगी क्योंकि इसकी फिफ्टी परसेंट से ज्यादा की एसेट्स और इनकम फाइनेंशियल नेचर की है, और क्योंकि ये रजिस्टर्ड एज अ कंपनी है इसे मजबूरन रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा आरबीआई के पास एज एन एनबीएफसी, जबकि इसका कोई लेना देना नहीं है, इसको कोई ऐसा काम नहीं करना है कि जनता के पैसे लेने इन्वेस्ट करना है, सिर्फ ग्रुप के लिए कर रही है। तो इसके लिए एक स्पेशल प्रोविजन बनाया गया है जिसको कहा जाता है core investment companies. Core investment company होने के लिए सबसे पहली बात आपको नब्बे percent of your net assets सिर्फ और सिर्फ किस फॉर्म में होल्ड करना है, ग्रुप कंपनीज में इन्वेस्टमेंट, जिसका sixty percent of your net asset should be in the form of investment in equity share or convertible only with more than ten years period of <clears throat> Compulsorily convertible into equity share within a period not exceeding 10 years. In fact, compulsorily convertible equity instruments जो 10 साल के अंदर अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे या इक्विटी शेयर्स में 60% of your total assets invested होना चाहिए। प्लस आप अपने इन्वेस्टमेंट में ट्रेड नहीं करोगे, करोगे तो भी ब्लॉक सेल की 5% 10% एक साथ स्टेक अपन ने ऑफलोड किया, डिसइन्वेस्टमेंट किया वैसा। और इसके अलावा आप कोई दूसरी फाइनेंशियल एक्टिविटी नहीं करोगे except regular bank deposits, money market में रखना, गवर्नमेंट Security में लगाना, एम्प्लॉइज को लोन देना, इस तरह की कुछ चीजें, या ग्रुप कंपनी को लोन देना, Guarantee देना। अगर आप ये चारों कंडीशन सेटिस्फाई करते हो दोस्तों, तो then in that particular case आप कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी बन सकते हो। अगर एक core investment company public funds access करती है तो फिर उसको कोई रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है, प्रोवाइडेड उसकी जो टोटल वर्थ है, जिसे हम क्या कहते हैं टोटल असेट्स, वो 100 करोड़ रुपए से ज्यादा नहीं है, in fact less than 100 crore. ये कब? जब आप पब्लिक फंड्स एक्सेस करते हो। पर अगर आप कोई पब्लिक फंड्स एक्सेस नहीं करते हो तो आपको कोई रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है। हालांकि इसमें भी कंडीशन होती है कि टोटल एसेट साइड अगर 500 करोड़ से आपकी ज्यादा की हो जाएगी तो फिर रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट आएगी, बट नेवरदलेस पब्लिक फंड्स का मतलब क्या होता है? तो public funds is different from public deposit. Core investment company public deposit accept नहीं कर सकती, यानी जनता से डिपॉजिट नहीं ले सकती, बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले सकती। वो लिया अगर उसने तो फिर माना जाएगा ये पब्लिक बोरोइंग या पब्लिक फंड्स है। उसके इसमें 100 करोड़ की टोटल असेट्स अगर हो गई तो रजिस्ट्रेशन कराना है, उससे कम पे एग्जाम्प्ट हो। तो क्लॉज में आपको चेक क्या करना है, क्या कंपनी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है डिफाइंड अंडर रेगुलेशन, और अगर ऐसा है तो क्या फुलफिल करती है क्राइटेरिया कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी का, और क्या एग्जाम्प्टेड है और कंटिन्यूज टू फुलफिल। तो ये आपको चेक करना है। अगर आप एग्जाम्प्टेड नहीं हो तो आपको बोलना पड़ेगा कि भैया आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, और करा लिया है तो बता देंगे कि रजिस्ट्रेशन करा रखें। तो इस तरह से आप चेक करेंगे, ये सारे प्रोविजंस आपको वेरीफाई करना पड़ेंगे। ये रिपोर्टिंग है। एंड then अगर ग्रुप की एक से ज्यादा कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी है तो सिर्फ नंबर ऑफ कंपनीज क्या है वो रिपोर्ट कर दीजिए, दैट्स अबाउट इट, खत्म। 17 पे खतरा, खतरा हुआ तो लॉसेस हुए। तो Clause 17 सिंपली क्या कहता है कि क्या कंपनी को cash losses in the financial year and immediately preceding financial year हुए हैं, अगर हुए हैं तो अमाउंट ऑफ कैश लॉस बता दो, सिंपल है। तो इसके लिए आप चेक कर लो क्या कंपनी को करंट ईयर में कैश लॉस हुआ है या पिछले साल कैश लॉस हुआ है, और अगर हुआ है तो बता दो इतना इतना हुआ है। What is cash loss? तो सबसे पहले समझ लीजिए कैश लॉस निकालने के लिए आप कंपनी के प्रॉफिट्स ले लीजिए और उन प्रॉफिट्स में सारे non cash expense add back कर दीजिए, जैसे डेप्रिसिएशन, इंपेयरमेंट और अमोर्टाइजेशन। इसके अलावा डेफर्ड टैक्स, कोई foreign exchange gain loss unrealised है, वो सब भी आप एडजस्ट कर दीजिए तो आपका कैश लॉस आएगा।
अगर कंपनी इंडेस में कवर होती है तो ओसीआई में कुछ चीजें आती हैं, वो अगर कैश में रियलाइज्ड है तो फिर उसको आप प्रॉफिट्स में एडअप कर दीजिए, पर वो नॉन कैश है तो फिर उसे प्रॉफिट्स में एडअप ना करें। ऐसा करके आपको निकालना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा कि ये सब आपको एज पर जो आपके एस पी एंड एल में फिगर है उसके बेसिस पे निकालना, अलग से नहीं निकालना होता है। तो आपके एस पी एल के बेसिस पे ही आप रिकम्प्यूट करके कैश लॉस कैलकुलेट करोगे, और अगर होगा तो फिर आप रिपोर्ट कर दोगे कि पिछले सालों में किस साल में one of the two years है, तो पिछले साल नहीं था इस साल है तो बता दो इस साल है, पिछले साल नहीं था, पिछले साल था इस साल नहीं है तो बता दो, तो यूजर्स को समझ में आएगा पोजीशन डिटोरिएट हो रही है या सुधर रही है। ध्यान रखना कैश फ्लो स्टेटमेंट से कैश लॉसेज निकालना थोड़ा मुश्किल है, तो you have to basically आप बोलो ऑपरेटिंग कैश लॉसेज ही मेरे कैश लॉसेज है, तो यहाँ पे मैंने ये नहीं बोला ऑपरेटिंग कैश लॉस बताइए, कैश लॉस बताइए, तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के कारण भी कोई कैश लॉस हुआ है तो वो भी उसमें शामिल होगा। चलिए देन अठारह, whether there has been any resignation by statutory auditor during the year, if so, whether the company auditor has taken into consideration the issues, objections or concerns which are raised by outgoing auditor. अठारह, बड़े हो गए अब आप, एडल्ट हो गए, अपनी मनमानी करने लग गए हो, अपने हिसाब से काम करते हो, पसंद नहीं है तो उसको मना कर देते हो, ऐसा ही किया है। इसका मतलब यह है कि अगर कोई ऑडिटर रिजाइन कराए और उसके बदले में आप ऑडिटर आए हो तो आपके ऊपर ये क्लॉज लगेगा, क्योंकि आप ही रिपोर्ट दोगे, जो रिजाइन कर गया वो तो रिपोर्ट ही नहीं देगा, और आपको बताना पड़ेगा कि क्या आपने पोजीशन किसी ऑडिटर ने रिजाइन किया था तो एक्सेप्ट किए। देखो रोटेशन लग गया इसलिए आप ऑडिटर अपॉइंट हुए, ये तो ये नहीं लग रहा है, रेजिग्नेशन के केस में लग रहा है, सिर्फ एक ही केस जब पिछले ने रिजाइन किया और आप आए, वैकेंसी आई अदर देन रेजिग्नेशन और अपॉइंट हुए तो भी क्लॉज नहीं लगेगा। तो आपको रिपोर्ट करना है कि भैया we been appointed as auditor of the company, however there was no resignation of the previous auditor. तो अगर कोई रेजिग्नेशन हुआ है स्टैट्यूटरी ऑडिटर का during the year, whether auditor has taken into consideration the issues, objections or concerns which were raised by the outgoing auditor. अब इसके लिए आपको कोड ऑफ एथिक्स भी ध्यान आ जाएगा, इसके लिए आपको लोडर के अंतर्गत स्पेसिफिकली अगर लिस्टेड कंपनी में ऑडिटर रिजाइन करता है तो उसके कुछ प्रोसीजर्स हैं, विड्रॉल के प्रोसीजर्स हैं और आईसीआई की इंप्लीमेंटेशन गाइड है जो फॉलो करना पड़ती है। तो बहुत सारी चीजें क्रॉस कनेक्ट होंगी। तो सीधी सी बात समझो, प्रोविजन पहले। Let's say for example Race Limited में सैफ अली खान हमारे ऑडिटर थे और वो रिजाइन कर गए और सलमान खान को ऑडिटर अपॉइंट किया, तो सलमान खान को ये कंसिडर करना है अपनी रिपोर्ट देने से पहले कि सैफ अली खान के जो रेजिग्नेशन के, रेजिग्नेशन ध्यान रखना है, रिमूवल नहीं है, रेजिग्नेशन है, तो उसकी जो इश्यूज, ऑब्जेक्शंस और कंसर्न्स रेज की गई थी क्या वो हमने कंसिडर किया है। तो सबसे पहली बात है, जब उसने रिजाइन किया होगा तो उसने डेफिनेटली सेक्शन 140 के अंतर्गत सबसेक्शन 2 में रेजिग्नेशन के अपने रीजंस फॉर्म एडीटी 3 में फाइल किए होंगे, तो अपन वो पढ़ेंगे, उसमें रीजंस मिलेंगे।
प्लस हमें कोड ऑफ एथिक्स के अंतर्गत Clause 8 शेड्यूल 1 पार्ट 1 में एनओसी लेना होती है, नो ऑब्जेक्शन या लेटर कम्युनिकेशन करना होता है, जिसमें वो हमें हो सकता है एक्सप्लेनेशन दे। इसके अलावा लिस्टेड कंपनी में कंपलसरी होता है कि कोई भी ऑडिटर अगर रिजाइन करता है तो उसको रीजंस देना होते हैं, जिसमें वो प्राइवेट रीजंस, पर्सनल रीजंस या अनआइडेंटिफाइड रीजंस नहीं दे सकता, उसको प्रिसाइसली बताना पड़ेगा कि इन रीजंस के कारण वो रिजाइन कर रहा है। तो वो भी एक डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल होगा। ये सब डॉक्यूमेंट से आप पता कर सकते हो कि उसके क्या ऑब्जर्वेशन थे, प्लस लगे तो आप कम्युनिकेट करने की उससे स्पेसिफिकली बात कर सकते हो मैनेजमेंट से कह के कि हमें उसके ऑब्जर्वेशन समझ। प्लस ऑडिट के दौरान फिर उसके कोई भी इस तरह के ऑब्जर्वेशन जो उसने रिपोर्ट किए थे आपके सामने आते हैं तो आपको एडजस्ट करना होगा आप उससे कैसे डील करते हैं। यही नहीं, अगर पिछले साल के ऑडिटर की रिपोर्ट मॉडिफाइड थी तो आपको उससे कम्युनिकेट करते समय ये भी पूछना है भाई मॉडिफिकेशन का क्या कारण है। ये कौन सा केस हुआ, लास्ट ईयर उसने ऑडिट किया, रिपोर्ट मॉडिफाई दी, इस साल उसने फिर रिजाइन किया और आगे चले गया। लिस्टेड कंपनी में भी आपने सुना होगा अगर ऑडिटर कुछ let's say for example third quarter के बाद ऑडिट करने के बाद रिजाइन करता है तो उसे फोर्थ क्वार्टर और एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट करने के बाद ही रिजाइन करने का मौका मिलता है, फिर आप आओगे, क्योंकि अब ऑडिटर पाँच पाँच एजीएम के लिए अपॉइंट होते हैं तो हो सकता है एक ऑडिटर एक साल का ऑडिट करके फिर रिजाइन करे। तो आपको उससे ये चीज़ें समझना है कि अगर उसकी रिपोर्ट में मॉडिफिकेशंस थे तो उसके क्या रीजंस थे, क्या लॉजिक्स थे, क्या बेसिस पे दिए हैं और वो करंट ईयर में आप कैसे डील करोगे। ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको कंसिडर करने की रिक्वायरमेंट है एंड फिर अकॉर्डिंगली आपको रिपोर्ट देना पड़ेगा। तो ये जितनी चीज़ें मैंने बता दी इसमें ध्यान रखना, जॉइंट ऑडिट के केस में एक ऑडिटर ने रिजाइन किया है तो भी बाकी ऑडिटर्स पे ये प्रोविजन एप्लीकेबल होगा, क्योंकि वहां पे उसकी वैकेंसी है वो फिल करना होगी। तो या तो कोई नया ऑडिटर आएगा या एग्जिस्टिंग ऑडिटर को ही बोलेंगे आप कंप्लीट करिए। तो that will be also over attracting this clause. तो when there is a resignation of statutory auditor during the year, तो आपको बताना होगा कि हमने उसके इश्यूज कंसिडर कर लिए और कोई रेजिग्नेशन नहीं है तो बता दो कि एप्लीकेबल नहीं है। बस इतना लिखना और कुछ नहीं लिखना क्या इशू रेज किया और ऑल that, बस इश्यूज कंसिडर किया नहीं, ये इंपॉर्टेंट है। चलिए, ये क्लॉज देख के ही आपको समझ में आ रहा है दस बटे दस रेशियो की बात हो रही है। तो अब शेड्यूल 3 के अंतर्गत अमेंडमेंट किया गया है, जिसके बाद अब आपको कुछ important financial ratios notes to financial statement में डिस्क्लोज करना होता है। आज की तारीख में ये सारे रेशियोज हैं जो डिस्क्लोज करना है। ऑडिटर को क्या करना है अब देखिए, on the basis of financial ratios, तो हमें रेशियोज का कैलकुलेशन चेक नहीं करना है, रेशियोज के बेसिस पे। 1, ageing and expected date of realization of financial assets. 2, payment of financial liabilities. 3, other information accompanying financial statements. D, auditor's knowledge of the board of directors and management plans. E, whether the auditor is of the opinion that no material uncertainty. Sir ये तो गोइंग कंसर्न आ गया। नहीं, गोइंग कंसर्न नहीं है। Exist at the date of audit report, balance sheet नहीं, audit report. Company that company is capable of meeting its liability which are existing on the balance sheet date as and when they fall due within the period of 1 year from the balance sheet date.
तो this is not basically going concern, but this is basically talking about solvency. Honestly speaking, not really solvency, but liquidity for 1 year. अगले एक साल तक जितनी भी आपकी ड्यू आ रही है लाइबिलिटीज, वो क्या आप जब ड्यू होंगी तब पे करने की आपकी हैसियत है या नहीं है, ये आपको चेक करना है। क्या-क्या चीजों को देख के आपको कंक्लूड करना है कि कंपनी पे कर पाएगी या नहीं। सबसे पहले फाइनेंशियल रेशियोज देख लीजिए, उससे आपको आइडिया लगेगा। जैसे कि कौन से रेशियोज देख सकते हो, acid test ratio, current asset ratio, inventory turnover, debtor turnover ratio कि आपके डेटर्स और इन्वेंट्री कितने समय में रियलाइज होंगे, उस हिसाब से आपके पास कैश कब आएगी और उधर आपकी लाइबिलिटीज के। तो इस तरह के रेशियोज आप देख लीजिए। Expected date of realisation of financial asset, तो आप फाइनेंशियल एसेट बैलेंस शीट में देख लो कौन कौन से और वो कब ड्यू टू बी रियलाइज्ड और पास एक्सपीरियंस से वहां पे मिलेंगे या नहीं, और उसे कंपेयर करोगे आप फाइनेंशियल लाइबिलिटीज की ड्यू डेट से और देखोगे कि जब जब लाइबिलिटी ड्यू हो रही है उस समय मेरे पास क्या सफिशिएंट कैश आज है या उस समय तक अवेलेबल हो जाएगी to pay off those things. इसके अलावा आप बोर्ड और मैनेजमेंट के प्लान्स भी देखेंगे तो उसका कैश फ्लो स्टेटमेंट उसने बनाया हो, कोई बोर्ड ने मैनेजमेंट प्लान बनाया हो। फाइनेंशियल कंपनीज एनबीएफसी टाइप में असेट लाइबिलिटी मैनेजमेंट स्टेटमेंट बनता है, जिसमें आप बकेट्स में बनाते हो कि अगले 3 महीने में कितना पैसा आने की उम्मीद है, देने की उम्मीद है, 6 महीने में, 12 महीने में कैसा होगा, तो वो भी स्टेटमेंट्स आप देख सकते हैं। तो आप देखिए बातों ही बातों में मैंने समझा दिया कि कितने तरह की चीजें आप जो देखोगे। इसके अलावा दूसरी इंफॉर्मेशन भी आप देख सकते हो, what can be और अदर इंफॉर्मेशन, कोई भी दूसरे डॉक्यूमेंट्स वगैरह में आपको और जानकारी मिल सकती है। तो ऐसे कई सारे रेफरेंसेस दिए गए हैं जिसको पढ़ के आपको ये आइडिया लगेगा, उसके बेसिस पे आपको ये सारे प्रोसीजर्स लगा के मैनेजमेंट से एक रिटन रिप्रेजेंटेशन लेके कंक्लूड करना है। ध्यान रखना, this is not a going concern issue, this is basically an issue that whether company will be able to meet its financial liability for a period of at least 1 years from the balance sheet date. और ये चेकिंग हमें कब तक करते रहना है, as near to as possible till the auditors report. तो इसमें जो मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन भी लेंगे वो ऑडिट रिपोर्ट से कुछ समय पहले लेंगे कि भैया आपको लगता है कि आप क्या करोगे, लिक्विडिटी मेंटेन करो। अगर आपको लगता है कभी मटेरियल अनसर्टेनिटी है तो आप अकॉर्डिंगली रिपोर्ट करोगे, फिर इसका इंपैक्ट हो सकता है गोइंग कंसर्न पर भी आए। चलिए सेकेंड लास्ट पॉइंट आपका सीएसआर के ऊपर है। सिंपली क्या कहता है provision, it says, uh, corporate social responsibility. Section 135 के अंतर्गत कहा गया है कि every company now has to. तो very briefly what the provision says is, her company को अब क्या करना है दोस्तों, तो not her company, sorry, every company which is, uh, governed under section और कवर्ड अंडर 135। तो 135 में कुछ लिमिट्स दी गई है जिसमें दिया गया है कि आपका प्रॉफिट 5 करोड़ रुपए या उससे ज्यादा in the preceding financial year, या आपके तो लिमिट्स है 5, 500, 1000 करोड़।
ये हो गया आपका बेसिकली किससे रिलेटेड, आपका paid up capital, turnover, revenue, profit. अगर आप इन लिमिट्स को टच क्रॉस करते हो तो उस केस में आपके ऊपर सीएसआर की Applicability आएगी। एक बार Applicability हुई तो लगातार तीन सालों तक कवर्ड हो, फिर आप लगातार तीन सालों तक अगर विद इन लिमिट आ गए तो फिर चौथे साल से Applicability नहीं आएगी। सब प्रीसीडिंग ईयर के रेशियोज के बेसिस पे देखते हैं, इसलिए फर्स्ट ईयर में बाय डिफॉल्ट Applicability नहीं आती है। अगर आप पे सीएसआर लग गया तो आपको अपने average net profit of preceding three financial years subject to certain adjustments का दो परसेंट सीएसआर में खर्च। पहले ऐसा होता था कि आप सीएसआर की पॉलिसी बनाओ, उसके हिसाब से खर्चा करो, और अगर खर्चा नहीं हुआ तो फिर डिस्क्लोजर दीजिए बोर्ड रिपोर्ट में क्यों नहीं हुआ। अब ऐसा है कि आपको खर्चा करना पड़ेगा मैंडेटरी बेसिस पे, नहीं किया अगर आपने खर्चा तो जो शॉर्टफॉल है उसे आपको कहीं एक सेपरेट फंड में ट्रांसफर करना पड़ेगा। अब इसमें दो तरह के फंड हो सकते हैं। पहला, लेट्स से हमारी कंपनी के एवरेज नेट प्रॉफिट हंड्रेड करोड़, दो परसेंट दो करोड़ सीएसआर में डालने थे दो करोड़, दो करोड़ सीएसआर में डालने के लिए मैंने साल भर का समय था, मैंने साल भर में एक करोड़ का ही खर्चा किया, तो जो एक करोड़ बचा है उसका मैं क्या करूं, क्यों खर्चा नहीं किया? तो हमारी कोई एक सीएसआर का प्रोजेक्ट है जिसमें आने वाले समय में खर्चा होने वाला है, वो पांच साल का प्रोजेक्ट है, इस साल खर्चा कम हुआ अगले साल ज्यादा होएगा। तो ऐसा कहा गया है कि फिर उस केस में आप क्या करिए, ये जो शॉर्टफॉल है इसे साल खत्म होने के छह महीने के अंदर अंदर आप सेपरेट बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दें, और ये पैसे को ट्रांसफर करने की तारीख से तीन साल के अंदर अंदर सीएसआर प्रोजेक्ट में लगा लें, और अगर तीन साल में यूज नहीं हुआ तो उसके तीस दिन में आप इसे सरकारी फंड में ट्रांसफर कर दें, और फिर सरकार वहां से इसके पैसे को सीएसआर के लिए यूज करेगी। लेकिन अगर आपका कोई ऐसा ऑनगोइंग प्रोजेक्ट नहीं है तो साल खत्म होने के तीस दिन के अंदर अंदर आप इसे सीएसआर फंड में ट्रांसफर कर दीजिए। ये एक सरकारी फंड है जहां से सरकार इस पैसे को क्या करेगी, सीएसआर में यूज करेगी। ऑडिटर को क्या चेक करना है कि अगर आपका ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है तो आपको छह महीने का समय दिया गया, तो जो अनस्पेंट अमाउंट है क्या उसे शेड्यूल में स्पेसिफाइड फंड में छह महीने from the expiry of financial year transfer किया है, और अगर कोई अमाउंट अनस्पेंट है ऑनगोइंग प्रोजेक्ट पे कितने साल तक अनस्पेंट है, तीन सालों तक, तो आफ्टर थ्री इयर्स क्या उसे तीस दिन के अंदर स्पेशल अकाउंट में ट्रांसफर किया गया। यानी यहाँ पे अगर आपका कोई ऑनगोइंग प्रोजेक्ट नहीं है और आपने सीएसआर का खर्चा नहीं किया है और तीस दिन में साल खत्म होने के ट्रांसफर करना होता है तो वो वाला प्रोविजन यहाँ कवर नहीं होगा, सिर्फ ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स के खर्चे यहाँ पे रिपोर्ट करने की बात की जा रही है। तो this is with respect to your corporate social responsibility और इसकी रिपोर्टिंग किस तरह से होगी आपको देना है, एंड uh, इसमें ये बताना है कि भैया कितना पैसा ट्रांसफर नहीं हुआ ए और B. And then your last point, the only point which you will have to basically give in your consolidated audited financial statements auditor's report.
सारे के सारे कारो के क्लॉजेस सिर्फ सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऑडिटर की रिपोर्ट पे जाते हैं, एक्सेप्ट this clause जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो ऑडिटर की रिपोर्ट है उस पे जाएगा। इस क्लॉज में क्या कहा गया है, जो भी कंपनी जिनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में जोड़े जाते हैं, जैसे सब्सिडरी, उन कंपनी के ऑडिटर्स ने, यानी कि सब्सिडरी के ऑडिटर, क्या कारो पर कोई एडवर्स, कारो के किसी भी पॉइंट के ऊपर कोई एडवर्स कमेंट या क्वालिफिकेशन दिया है क्या? ओपिनियन ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे नहीं, कारो के पॉइंट पे, क्योंकि अगर उन्होंने ओपिनियन ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एडवर्स कमेंट दिया होगा तो उस केस में आपने उसे कंसिडर किया होगा और अपना ओपिनियन अगर मटेरियल रहा तो मॉडिफाई किया होगा। ये अपन audit of consolidated financial statement के गाइडेंस नोट में पढ़ चुके हैं। अभी हम बोल रहे हैं कि सब्सिडरी के ऑडिटर, क्योंकि सब्सिडरी पे कारो लगती है तो वो कारो की रिपोर्ट दे रहा है, उसमें उसने कारो में किसी पॉइंट में कोई एडवर्स कमेंट क्वालिफिकेशन दिया, जैसे कि subsidiary is not repaying its dues on time, या सब्सिडरी में विसल ब्लोअर मैकेनिज्म एस्टैब्लिश करना चाहिए था पर नहीं किया, स्टफ लाइक that, तो उसने नेगेटिव कमेंट दिया होगा। तो पेरेंट के ऑडिटर को अपने कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे जो उसकी कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर ऑडिट रिपोर्ट आती है, उस रिपोर्ट के अंतर्गत एक स्पेसिफिक प्रोविजन या ये पर्टिकुलर क्लॉज में रिपोर्ट देना पड़ेगी जिसमें उसको सब्सिडरी का नाम, क्या रिलेशनशिप है सब्सिडरी, और उसके कौन से कारो के क्लॉज नंबर में मॉडिफिकेशन या क्वालिफिकेशन या एडवर्स कमेंट ऑडिटर ने दिया है वो देना पड़ेगा। और यहाँ पे क्लैरिफाई किया गया है कि यहाँ पे मटीरियलिटी देखने की जरूरत नहीं है, यानी सब्सिडरी के ऑडिटर ने जितने भी एडवर्स कमेंट कारो की रिपोर्ट में दिया वो सारे के सारे आपको यहाँ पे लिस्ट करना पड़ेंगे। तो ये लिस्ट कैसे बनेगी? सीरियल नंबर, कंपनी का नाम, सिन, रिलेशनशिप क्या है उसकी, आपकी होल्डिंग है, सब्सिडरी, एसोसिएट है, जॉइंट वेंचर है। नॉर्मली होल्डिंग आएगी नहीं एज सच, क्योंकि आप कंसोलिडेट किसको कर रहे हो, basically you are consolidating subsidiary, JV, associate. पर मैं खुद होल्डिंग का ऑडिटर हूँ, तो अगर होल्डिंग के ही कारों की रिपोर्ट में कोई मॉडिफाइड रिपोर्ट या कमेंट्स हैं तो फिर यहाँ पर वो भी आएगा। एंड then सिर्फ clause number of the CARO report which is qualified और एडवर्स। तो whether company have any qualification or adverse remark by respective auditor in CARO of companies included in consolidated financial statement. If yes, indicate the details of the company and the para numbers of CARO report containing qualification or adverse remark. तो आपको ये भी नहीं देना है कि उसने क्या नेगेटिव रिमार्क दिया है, सिर्फ पैरा नंबर दे दीजिए, जिसकी जरूरत है वो उनकी रिपोर्ट मंगा के उसमें कारो के वाले क्लॉज को पढ़ के देख लेगा कि क्या एडवर्स कमेंट है। You don't have to repeat the comment.
और इसी के साथ आपके CARO के 21 क्लॉजेस कंप्लीट हो जाते हैं दोस्तों। This kind of covers up your discussion on CARO 2020। It's a very lengthy discussion and अगर आपको सिर्फ क्लॉज क्लॉज पढ़ना है तो बड़ी आसानी से जल्दी जल्दी किया जा सकता है, बट इसके ऑडिट प्रोसीजर्स और इसमें क्या प्रोविजंस है, उसका इंटरप्रिटेशन, क्या क्या कवरेज होती है, इसका एक क्विक कवरेज मैंने यहाँ पे लिया। रेगुलर क्लास में we spend almost like 10 to 12 hours on this particular discussion, discussing each and every point and details, because it's a new thing, you never know how much and what details will things could come. But then we also focused in terms of these are the important ones where you'll have to focus more upon, और वो importance के basis पे कहीं ना कहीं अपन ने यहाँ पे quick revision लिया है। चलिए, I hope this is clear. You have any kind of queries or doubts, you can put in the comments. I'll be happy to answer that, and that completes your discussion on CARO. चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप ये किस क्लॉजेस के क्लॉज नंबर्स याद रख सकते हो। Whether it is important for exams or not is secondary, but then just try to get these clauses, uh, in your minds. First and foremost, uh, clause number 1, I think PP very clear cut. पहला और दूसरा क्लॉज पीपी और इन्वेंट्री ध्यान में रहना चाहिए। तीसरा भी रहेगा, क्यों? क्योंकि it was one of the lengthiest clauses जिसमें हम लोन, Guarantee, Security और Investments की बात कर रहे थे। Let's come to the next one. 4, 5, 6. As in, uh, clause 4 talks about section 185, 186 का compliance. 5 is deposit. पैसे मांगोगे किसी से तो अपनी कितनी उंगलियां आगे बढ़ाओगे? 5 deposit दे दे बाबा, दे दे बाबा, बहुत ही खराब था ये। तो 5 would go for deposit. 6, 6 for what? तो जो सर के ऊपर से जाए एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के, वो है Cost Records. तो इसके लिए 6 फॉर Cost Records. 7 ड्यू डेट है टीडीएस की, तो Statutory Dues हो जाएगा हमारा 8। 8 मतलब खा गए आप, इसका मतलब आप इनकम खा गए, अनडिस्क्लोज्ड इनकम अगर आपने कोई डिक्लेयर करी है तो। नौ, नौ से मतलब क्या है बेसिकली, तो we will say no, इसका मतलब हमने रीपेमेंट करने के लिए मना कर दिया, that means we have done some default in terms of repayment of dues, या फिर हमने मिसयूटिलाइजेशन किया या सब्सिडरी जेवी एसोसिएट के Investments को गिरवी रख के लोन लिया या उनके बिहाफ पे लोन लिया, नो नो गड़बड़ कर दिया आपने, ऐसा कुछ कर दिया, that is no. 10 आप ऐसे याद रख लेना, 4 प्लस 6 is 10, section 42 और 62 का कंप्लायंस चेक करना और Private Placement Preferential Allotment के कंप्लायंसेस और end use of funds check करना। 10 11 9 2 11 हो गए, Fraud Reporting हो गया आपका। 12वीं में हमारी मुलाकात निधि से हुई थी जिसने हमारे साथ धोखा किया था, नहीं तो हम उसके रिलेटिव बन जाते। 13 रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस 177 188 का कंप्लायंस और डिस्क्लोजर। Then we talked about 14, 14 का 1 4 रोमन में उल्टा किया तो internal audit, whether internal audit system is commensurate to the size and nature of the business and whether reports have been studied. And then coming on to clause 15, 15 का मतलब हमारा क्या था, non cash transactions with directors. तो बोले तो 15 का मतलब ये हम बोल सकते हैं कि डायरेक्टर्स को हमने असेट दिया और उसने हमको क्या किया, हाई फाई दे दिया। सिंपल और अच्छा बढ़िया तरीका, 10 रुपए की चीज दी डायरेक्टर को और उनसे आधे का ही माल मिला, 5 का, 10 5। क्यों? क्योंकि उसने कैश की जगह नॉन कैश में चीज दे दी जो दिख रही थी एमआरपी 10 पर निकली आधे 5 की, 10 5 डायरेक्टर्स बहुत ही वाहियात। Thank you.
सोलह में सोलह बरस की जस्ट, uh, स्वीट सिक्सटीन में आप आ गए हो, एनबीएफसी, अभी आप फुल फ्लेजेड बैंक नहीं बने हो। सोलह, सत्रह पे खतरा, कैश लॉसेस, एटीन पे आप बड़े हो गए, अडल्ट हो गए, अब आप अपने डिसीजंस खुद लेते हो तो रिजाइन कर सकते हो, तो that is resignation of auditor. Nineteen से देख के ही लग रहा है टेन वन टेन रोमन नंबर्स में, यानी रेशियो जैसा लग रहा है ये। तो रेशियोज के बेसिस पे क्या एक साल तक आप कोई आपकी जो लाइबिलिटीज ड्यू हो रही है पे करने के लिए संभव है या नहीं है। देन इसके बाद में twenty was basically for C S R, that is, uh, this, uh, second loss clause कि आपने ट्रांसफर फंड में किए या नहीं, और इक्कीस आपका कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। वाहियात तरीके क्लॉज नंबर याद रखने के, पर वाहियात ही याद रहेंगे, काम भी आएंगे। मैं सीक्वेंस बना के याद नहीं कराऊंगा इक्कीस पॉइंट कभी भी, फॉर द सिंपल रीजन कि कभी एग्जाम में पंद्रहवें नंबर का पॉइंट आ गया तो आप एक से शुरू करोगे, उतना कंसंट्रेशन ही नहीं रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। इसी के साथ CARO का रिवीजन होता है कंप्लीट। आज की तारीख में हमारे पास आज सच कोई एनुअल रिपोर्ट्स है नहीं, except there is a couple of annual report which I could see, जिसमें आपको CARO 2020 की रिपोर्टिंग मिलेगी, जिसमें से I have got this one of these particular reports, I will share that Uh, on the FAST website, just in case if you want to just have a quick look at it in terms of how CARO reporting they have done. क्यों? क्योंकि अभी भी just at the beginning of April 2022, hence not many filings are done, but yes, very soon we are expecting Infosys की report आ जाएगी, तो वहां पर definitely then you will be in the position to see the actual CARO 2020 first time being published, because एक अप्रैल 2021 से जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आपके बन रहे हैं उसी में CARO की रिपोर्ट आना शुरू होगी। ये के एल के इलेक्ट्रिकल्स की एक रिपोर्ट है जिसमें CARO की बहुत ही छोटी मोटी सी टाइम पास टाइप की रिपोर्ट दी हुई है। ऐसा लगता है कि किसी बिना आर्टिकल से पूछे ये रिपोर्ट बना दी है <laughs> इस तरह की, but do not use this as a base. Thank you very much, all the very best for your exams and preparation.